गुरुदेव सुरेश श्रीमाली जी से व्यक्तिगत मिलने के लिए संपर्क करें।
मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी नवीन दर्शकों, मेरा आज का विषय है RAHU RAHASYAM. ये सीरीज मैं पिछले कई समय से चलाता आ रहा हूं। आज हम बात करेंगे RAHU RAHASYAM में कुछ आगे। जन्मों जन्मों के रह जाते हैं कुछ कर्ज अधूरे, नहीं कर पाते हम कुछ कर्ज पूरे, हो जाते हैं कुछ ऐसे महापाप, जन्मों जन्म भुगतना पड़ता है जिनका अभिशाप। लगा देते हैं ये ग्रहण सुखों पर, लेते हैं इम्तिहान कदम कदम पर। चर्चा कर रहा हूं मैं राहु के रहस्यों की। RAHU RAHASYAM के अंतर्गत काफी कुछ हमने अभी तक जाना और इस छाया ग्रह जो है सब पर छाया, उस छाया ग्रह में और काफी कुछ हमें जानना भी बाकी है। मैंने बताया कि किस तरह राहु, गुरु, मंगल, शनि, चंद्रमा, सूर्य आदि ग्रहों के साथ ये मेल जोल बढ़ाकर युति करके Kundali में दुर्योग बना देते हैं, जिनका संबंध हमारे पूर्व जन्म के कर्मों से होता है। पिछली बार हमने बात की थी सूर्य और राहु के ग्रहण दोष की और किस किस घर में वो क्या क्या असर देंगे। अब मैं एक Kundali का विश्लेषण करके बताऊंगा कि किस तरह ग्रहण दोष जीवन पर वाकई में ग्रहण लगा देता है। यह एक ऐसी महिला की जन्म Kundali है जो कि ट्रेडिशनल इंडियन फैमिली से संबंध रखने के बावजूद 16 साल की कच्ची उम्र में घर से भाग गई। अपने माता-पिता से यह सख्त नफरत करती है। आमतौर पर इतना, इतना, अ, क्रूर तो हो नहीं सकते हैं। इसे ईसाई धर्म भी अपना लिया। इसे वो उनका निशान पहनना, उनके तरह से, अ, उनके चर्च में जाना, वहाँ घंटी जूते पहन के जाना, सा-, अच्छा माहौल, फिल्मों में भी कुछ इस प्रकार के चीज़ें दिखाई गई है, उससे वो इंस्पायर्ड होकर उसने ये कदम उठाया। 20 साल की उम्र में इसने अपनी पसंद के लड़के से शादी भी कर ली, किंतु वैवाहिक जीवन सफलतापूर्वक नहीं रहा क्योंकि मैच्योरिटी नहीं थी। 2 बच्चे हैं इनके, किंतु इनके जीवन में कोई सुकून नाम की चीज ही इनको नहीं मिली।
सुख तो मिला ही नहीं और वो भी पति से बिल्कुल भी नहीं मिला। कई पुरुष इनके जीवन में आए, कई सारे तरह के फ्रेंड्स बने, किंतु प्यार नहीं मिल पाया। बहुत सारी चीजें इनके साथ बड़ी बुरी हुई हैं, क्योंकि ये खुद भी इस प्रकार का अपना कैरेक्टर बनाती चली गई। अभी भी यह एक यायावर बनी हुई है जिसको सुकून की तलाश है, अत्यंत विद्रोही है। परंपराओं को ब्लाइंडली फॉलो करना इनके वश में बिल्कुल भी नहीं। ना माता पिता से स्नेह मिला, ना उनको स्नेह ये दे पाई, ना पति व बच्चों से प्यार मिला, ना पति और बच्चों को ये प्यार दे पाई। जीवन के इस बोर्ड पर वे ये जो है निहायत तन्हा और अकेली जूझ रही है। जानते हैं इनके संघर्ष की बयानी, इनके सितारों की जुबानी। इस वक्त मैं आपको एक Kundali दिखाना चाहूंगा जिसका हम विश्लेषण करेंगे और जानेंगे आखिर किस तरीके से ये सारा ग्रहों का खेल तैयार हुआ। ये Kundali इस वक्त आपके सामने देखिए, एक नंबर से Kundali शुरू होती है जिसे हम मेष लग्न की Kundali कहते हैं, और यहां लग्न लॉर्ड बनते हैं मंगल। वो चले गए एट्थ हाउस पे, जहां पर आठ नंबर लिखा हुआ है। ये एट्थ हाउस होता है Kundali का। वो भी अपने स्वयं की वृश्चिक राशि में संघर्ष को बयां कर रहे हैं। जब भी लग्नेश एट्थ हाउस में चले जाएंगे, सिक्स हाउस या ट्वेल्थ हाउस में चले जाएंगे, खुद के घर के हैं, उच्च राशि को उससे कोई मतलब नहीं। किंतु इतना ही नहीं किया, जितना इन्होंने संघर्ष भोगा है उससे कई ज्यादा संघर्ष इनको मिल सकता था अगर ये वृश्चिक के मंगल नहीं होते तो। बढ़ते आगे, इनकी कहानी का असली राज छुपा हुआ है इनके नाइन्थ हाउस में, जहां पर देखिए पांच ग्रह विराजमान है, सूर्य, बुध, शुक्र, बृहस्पति और राहु। जहां नौ नंबर लिखे हुए Kundali का नाइन्थ हाउस होता है, भाग्य का घर होता है, जहां पर चार ग्रहों ने राहु के साथ पंचायत बिठा रखी है। मतलब राहु के अलावा चार और प्लेनेट है। यहां गुरु और राहु से बना चांडाल दोष भी एक प्रकार का बहुत बड़ा तकलीफ दे कारण बनता है। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कहते हैं श्रीमाली जी हम हमेशा अच्छा ही काम करते हैं, गर्दन भी कटा लें फिर भी कहेंगे टेढ़ी कटी, भाई कम से कम सीधी तो काटते हैं आप। अच्छे काम करने के बाद हमें जस तो मिलता नहीं, बुराइयां और मिलती है। मैं कितना ही किसी से रिलेशन अच्छे बनाने की कोशिश करूं, बदले में मुझे झूठे लांछन मिलते हैं। यह सारा डिपार्टमेंट चांडाल दोष का है। अब यहां पर सूर्य राहु के साथ बैठकर ग्रहण दोष बना रहे हैं। यहां चूंकि गुरु स्वयं की राशि धनु राशि में विराजमान है, भाग्येश होकर भाग्य स्थान में विराजमान है, अतः यहां ज्यादा अशुभ ग्रहण दोष है, क्योंकि सूर्य पंचम जहां पर पांच नंबर लिखे हुए हैं, जो कि बुद्धि का है, हमारे एजुकेशन का है, एंटरटेनमेंट का है, संतान का है, इन सब कॉमन सेंस का भी कुछ हद तक का घर है, वहां के लॉर्ड स्वामी होकर अतः समझ को पूरी तरह कुंठित ही कर दिया। सूर्य कौन है? सूर्य डिसीजन मेकिंग पावर, कॉन्फिडेंस। तो कॉन्फिडेंस नेगेटिव आया कि मैं 16 साल की उम्र में ही घर छोड़ दूं, ईसाई धर्म अपना लिया, कई तरह के लड़के जिंदगी में आए, पर कोई ठीक रहे क्यों नहीं।
क्योंकि इन लोगों के घरों में चांडाल दोष और ग्रहण दोष की ऐसी स्थिति बनी जिसने डावाडोल कर दिया। आगे बढ़ते हैं, नाइन्थ हाउस जो कि धर्म भाव, धर्म का होता है, भाग्य का होता है और पूर्व जन्मों के कुछ हद तक प्रतिफल का भाव भी, पितृ कृपा का भाव आदि नाइन्थ हाउस से देखा जाता है। इस भाव की परम अशुभता ने इन्हें धर्म व परंपराओं का विद्रोही बना दिया। देखिए, हमारे धर्म का ज्ञान का अगर कोई घर कहीं खोजने जाएंगे तो नाइन्थ हाउस है। नाइन्थ हाउस में ग्रहण और चांडाल दोष ने इसकी बुद्धि खराब की कि हिंदू धर्म को छोड़कर इसने दूसरे धर्म को अपना दिया। फिर मिला क्या? बहुत कुछ मिल जाता तो बात भी अलग थी। आपने अपने मनपसंद का पति चुना, सब कुछ ठीक हो जाता तो माता पिता भी उसे एक्सेप्ट कर लेते, कुछ भी नहीं हुआ। बच्चे भी पैदा हो गए, बच्चा आज आपके नहीं है ना आप बच्चे की हैं। बहुत सारे जीवन में बॉयफ्रेंड मिले, कहाँ है, कोई भी सेटल नहीं हो पाया। बहुत सारे लोग हैं जो जन्म Kundali में विश्वास नहीं रखते हैं, तो आप विश्वास नहीं रखते हैं, मैं भी एक्सेप्ट करता हूँ, नहीं रखना चाहिए। लेकिन अगर आप कर्म में, भाग्य में, अपने संचित कर्म, अपने जितनी भी चीज़ें हैं उन पर, उन सब पे विश्वास रख के सब ठीक कर लेते हैं तो, तो बहुत बढ़िया। आप उसके बावजूद ठीक भी नहीं कर पाए तो फिर तो ज्योतिष में विश्वास रखो भाई, कहीं इसका इलाज भी निकल सकता है। आगे बढ़ते हैं, विद्रोही बना दिया, अस्थिर विचार, वो हठी बनाया, जिद्दी, स्टबर्न, एडामेंट बनाया। माता पिता के प्रति डिस जो एक जो सेटिस्फैक्शन था वो माता पिता से नहीं मिल पाया, तो उनको भी धोखा दिया। जीवन को अस्थिर, असंतोष व संघर्ष से परिपूर्ण आपने खुद ने कर दिया, जिसका कारण ये स्वयं भी बनी। आगे बढ़ते हैं, मैं आपको अब ट्वेल्थ हाउस की तरफ ले जाना चाहूंगा, जो सबसे इंपॉर्टेंट दोष इस वक्त बन रहा है। ट्वेल्थ हाउस में विराजित चंद्रमा, जिसके आगे पीछे कोई नहीं, साथ में भी कोई नहीं है, यह कारण है इनके दुख भरी दास्तान का। किंतु सबसे बड़ा कारण और भी है इनका नाइन्थ हाउस, जहां पर घटित दुर्योग जो मैं पहले आपको बता चुका हूं, जिनके कारण कभी भाग्य ने इनका द्वार खटखटाया ही नहीं। इनके जीवन के दास्तान कुछ ऐसी रही, जो चाहा कभी पाया नहीं, जो पाया कभी सोचा नहीं, जो सोचा कभी मिला नहीं, जो मिला रास आया नहीं। तो इस Kundali विश्लेषण के पीछे मेरा एक ही मकसद था कि राहु एक अकेला ऐसा प्लेनेट है जिसने भाग्य को पूर्णतः बर्बाद करके रख दिया, सूर्य को भी डैमेज किया, ज्ञान के कारक चंद्र बृहस्पति को भी डैमेज कर दिया। सदैव अच्छे कर्म करो, क्योंकि मात्र और मात्र आपके कर्म ही आपके साथ जन्मों जन्मों तक रहने वाले हैं। कर्म अच्छे करेंगे तो भाग्य भाव आपका मजबूत होगा, आपके और अच्छे कर्म होंगे। तो तय है कि अब आपको करना क्या है, आपको राजयोग चाहिए या जीवन को दुश्वार बनाने वाले दुर्योग। महाभारत के शांति पर्व में स्पष्ट कहा गया है, उत्सवादोत्सवम यान्ति स्वर्गात स्वर्ग सुखात सुखम श्रद्धानाश्च दांताश्च धनस्था शुभ कारिणी। यानी जो श्रद्धालु, जितेंद्रिय, धन संपन्न तथा शुभ कर्म परायण होते हैं, वे उत्सव से अधिक उत्सव, स्वर्ग से अधिक स्वर्ग और सुख भी अधिकतम सुख को प्राप्त करते हैं। तो अच्छे कर्म करो, किसी का सहारा बनो, किसी का दर्द बांटो। मैंने पिछली बार भी कहा था कि अर्थी जब जाती है तो उसमें कंधा देने में हम अपने आप को बहुत पुण्यशाली मानते हैं, भाग्यशाली मानते हैं। काश कितना अच्छा होगा कि उस अर्थी के जीते जी हम उसका सहारा बनते, हम उसके दर्द को बांटते, तो वो आज कंधा देने से कहीं ज्यादा अच्छा रहता है। माता पिता को जीते जी हमने पूजा नहीं और बाद में श्राद्ध कर्म कर रहे हैं, उनके जन्मदिन, उनके पुण्यतिथि पर हम दान करते हैं। किसको दिखाना है? किसी का दर्द बांटो, दया धर्म परोपकार के रास्ते चुनो। भिन्न भिन्न भावों पर हर जगह पर भिन्न भिन्न भांति भांति तरीके के लोगों से मेलजोल बढ़ाओ और उनकी मदद करो। यही जीवन का सार है।
गुरुदेव सुरेश श्रीमाली जी से व्यक्तिगत मिलने के लिए संपर्क करें।
सुख समृद्धि ऐश्वर्य चले आए आपके द्वार। हर व्यक्ति के मन में सदैव यही इच्छा रहती है कि जैसे भी हो उस पर माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहे। उसके व्यवसायिक स्थल अथवा घर में माँ लक्ष्मी का स्थायी निवास हो। यदि आपके परिवार पर ऋण का बोझ लगातार बढ़ता जा रहा हो, आपके घर में कलेश, लड़ाई झगड़ा एवं तनावपूर्ण स्थितियां बनी रहती हो, व्यवसायिक प्रतिष्ठान में उन्नति न हो पा रही हो, आय की अपेक्षा व्यय अधिक बना रहता हो, रोग ने घर में पैर पसार लिए हो, कुल मिलाकर घर एवं व्यवसायिक प्रतिष्ठान में हानि, परेशानी व चिंताएं बनी रहना, इन सभी समस्याओं का निराकरण है संपूर्ण सुख समृद्धि किट। यदि आप भी अपने घर एवं व्यवसायिक स्थल में स्थायी सुख संपत्ति, ऐश्वर्य व समृद्धि प्राप्त कर मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं तो आज ही अपने घर में स्थापित करें प्राण प्रतिष्ठा युक्त अभिमंत्रित संपूर्ण सुख समृद्धि किट।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 029151900000, 2432625, 98290-26625, 8955896625।
अब हम बात करेंगे राहु का अलग-अलग भाव पर क्या-क्या प्रभाव है। जय जय राहु गगन प्रविसैया, तुम ही चंद्रादित्य गजैया, रवि शशि और स्वर भानु धारा, शीखी आदि बहुत नाम तुम्हारा।
मेरे प्रिय शिष्यों, पिछले कई एपिसोड से मैं राहु का सिंहावलोकन करने का प्रयास कर रहा हूं। राहु के विभिन्न राशियों में परिणाम को हमने जाना। अब मैं राहु के अलग-अलग भावों में विराजने के रिजल्ट का अवलोकन यानी विश्लेषण करूंगा, क्योंकि 12 भावों में राहु के रिजल्ट्स सेम नहीं होते हैं। तो आप अपनी Kundali खोलकर बैठिए तथा देखिए कि आपका राहु कहाँ है और आपके जीवन में उसका क्या रोल वो प्ले कर रहा है। राहु भाव यात्रा की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट हाउस की। इसे मैं Kundali के माध्यम से भी आपको समझाना चाहूंगा। फर्स्ट हाउस में सामान्यतः उसको अशुभ माना जाता है। कमजोर स्वास्थ्य, परंपरा विरोधी, महत्वाकांक्षी, दुस्साहसी, कुछ अतः हठी मतलब जिद्दी, नेत्रों को लाल रखने वाला तथा विकृत नाखून, गंदे नाखून, बड़े हुए नाखून, ऐसे में बदले की भावना प्रबल होती है। द्विभार्या योग यानी दो शादी करवाने का भी कारण बनता है या एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी देते हैं। किंतु फर्स्ट हाउस में राहु वाला व्यक्ति प्राप्ति के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। तीक्ष्ण बुद्धि के वो धनी होते हैं। मतलब यहां पर हमें बेनिफिट भी राहु का मिल रहा है और जो नेगेटिव रिजल्ट मिल रहा है, दो शादी और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, वो बड़ा खराब है। हटी है, जिद्दी है, कुछ पाने के लिए जिद है, बात अलग है, लेकिन यहां गड़बड़ है। अब बात करते हैं सेकंड हाउस की। देखिए सेकंड हाउस, क्योंकि आज कमाई के स्रोत बदल गए हैं, बहुत अलग-अलग तरीके से इंसान पैसा कमाता है। पहले जद्दोजहद मेहनत करनी होती थी, बैलगाड़ियों में घूमते थे लोग एक गांव से दूसरे गांव। आजकल बड़ा सिस्टम बदल चुका है। तो सेकंड हाउस का राहु अवैध स्रोत और जो सामाजिक रूप से प्रतिष्ठित नहीं माने जाते हैं, जैसे मछली, meat, seller, wine, leather business, drug smuggling, दो नंबर के काम, ब्लैक मनी, जो उसका हवाले का काम, ये सारे काम जो है वो समाज में हम लोग अच्छे नहीं मानते। सट्टा बाजार, इन सब का डिपार्टमेंट राहु के पास। ये राहु बहुत लाभ देते हैं यहाँ सेकंड हाउस में, लेकिन कुटुंब से कड़वाहट भी देते हैं, संपत्ति में डिस्प्यूट देते हैं, मांस मदिरा का ऐसा शौकीन के घर में पैर ही नहीं टिकते हैं, भ्रमण प्रिय घूमने के बड़े शौकीन होते हैं, आवाज बड़ी जबरदस्त होती है, घर वालों को तो इंप्रेस नहीं कर पाते लेकिन बाहर वालों को जल्दी कर लेते हैं। आंखों और दांतों से संबंधित कुछ हद तक समस्याएं होती है। कटु होते हैं लेकिन मिथ्याभाषी भी होते हैं। ये केन प्रकार अपना काम निकालने में तो मास्टर हो जाते हैं। स्वार्थी भी होते हैं और असहनशील, मतलब टॉलरेंस नहीं होती है, सहन नहीं कर पाते हैं। यहाँ राहु दत्तक पुत्र का योग भी बनाता है, यानी कई बार आपने देखा होगा कि दत्तक पुत्र मतलब गोद जैसे हम लेते हैं, अडॉप्ट करते हैं, वो सारा डिपार्टमेंट सेकंड हाउस का है। आगे बढ़ते हैं थर्ड हाउस की तरफ।
थर्ड हाउस के अंदर राहु दृढ़ निश्चय, जो सोच लिया उसे करना है, तो बाहुबल, ताकत, और उसे दिखाता भी है। शत्रु हंता, शत्रुओं का नाश करने वाला, शत्रुओं को पराजित करने वाला, रणविजयी यानी जंग के मैदान में हार नहीं मानता है, परोपकारी, मदद भी करता है, धन ऐश्वर्य से परिपूर्ण यानी फैसिलिटीज जो है लग्जरी लाइफ, उसे जीने के लिए सारे काम कर सकते हैं। स्वयं को संकल्प से आगे बढ़ाने वाले पुरुषार्थी तथा उत्तम स्वास्थ्य के भी ये धनी होते हैं। थर्ड हाउस के राहु भाई बहनों के लिए अच्छे नहीं होते हैं। पुरुष राशि का अगर राहु है तो भाई के लिए, और स्त्री राशि के हैं मतलब नक्षत्र लिए हुए तो बहन के लिए घातक माना जाता है। कुछ परिस्थितियों में यह प्रथम पुत्र संतान के लिए, जो पहली संतान होती है उसके लिए अशुभ भी माना जाता है। कई लोगों की पहली संतान गर्भ में आती है, अबॉर्शन हो जाता है, मिसकैरेज हो जाता है, बच्चा पैदा होकर मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें थर्ड हाउस का राहु उसका डिपार्टमेंट का लॉर्ड होता है। आगे बढ़ते हैं, अगर फोर्थ हाउस में राहु है तो क्या होगा? यहां पर राहु सुख में कमी करता है, बंधु बांधवों से वैर विरोध बढ़ाता है, व्यवसाय के बजाय नौकरी से ही लाभ देता है, बिजनेस करे तो नुकसान देता है। इंसान जन्म स्थान से दूर निवास करता है, जीवन में सुकून की कमी रहती है, माता का स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है। राहु यदि पाप ग्रहों के साथ हो तो सौतेली मां से भी बैर, सौतेली मां से भी दोस्ती करना मतलब अच्छा अच्छे रिजल्ट दे देता है, और खराब हो तो खुद की मां से भी ममता नहीं मिल पाती है। संतान सुख साधारण व चित्त अशांत रहता है। विदेश जाकर रहने वालों के लिए फेवरेबल है। अब बात करते हैं हम फिफ्थ हाउस की। Kundali के अंदर फिफ्थ हाउस में अगर राहु विराजमान हो, जो कि पंचम राहु पुत्र प्राप्ति में बाधक है, बेटा नहीं होने देता, हो जाए तो बेटे में तकलीफ देता है। सर्प शाप यानी सांप का सांप मिला हो तो श्राप मिला होता है पिछले जन्म में, ऐसा होना संभव है, तथा नागदेव की पूजा से पुत्र प्राप्त हो सकता है। किंतु यह राहु तीक्ष्ण बुद्धि, कल्पना शक्ति, इमेजिनेशन पावर बड़ी जबरदस्त देता है, वह शोध वृत्ति भी देता है। शिक्षा में रुकावट, शिक्षा व प्रतिभा का सदुपयोग नहीं हो पाता। पेट संबंधी तकलीफों से पीड़ित रहते हैं। कभी इनका व्यवहार चमत्कारिक व कभी कभी अजीब होता है। अब बात करते हैं हम सिक्स हाउस के राहु की, जो सिक्स हाउस रोग, ऋण और रिपु यानी हमारे हेल्थ का होता है, हमारे दुश्मन का होता है और कर्जे का होता है। शूर, सुंदर, बुद्धिमान, राजा जैसा सम्मानित, विख्यात, शत्रुहंता व ताकतवर होता है। यहां पर शत्रु बहुत होते हैं किंतु उनके लिए कुछ बिगाड़ नहीं पाते हैं, किंतु ननिहाल पक्ष में सुख में कमी करवाते हैं, कमर, दांत व होठों में तकलीफ देते हैं। या विशेष ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब भी आप भाव के अनुसार राहु, राहु की राशि को बिल्कुल ना भूलें। भाव से भावेश बलवान होता है, यह भी जानना जरूरी है, अन्यथा आपका आकलन गलत हो सकता है। राशि संबंधित नियम जो मैंने इससे पहले डिस्कस किए थे या आपको बताए थे, वो जाकर आप यूट्यूब पर वापस देख सकते हैं। RAHU RAHASYAM टाइप कर लें, उसमें 1 2 3 4 5 सारी सीरीज है। राहु पुरुष राशि है जैसे 1 3 5 7 आदि में अशुभ, 3 व 11 में इसके अवसाद हैं, तथा स्त्री राशियां 2 4 6 आदि में शुभ माना जाता है।
यहां भी वृश्चिक राशि अपवाद स्वरूप मानी जाती है। राहु संबंधित यह विश्लेषण आपको राहु का सटीक फल जानने में अत्यंत महत्वपूर्ण है। आप खुद यह तय कर पाएंगे कि आपका राहु आप पर मेहरबान है या नहीं। अपनी Kundali खोलकर देख सकते हैं, खुद परिवार बच्चों की सबकी देख सकते हैं। अब मैं बताने जा रहा हूं कि तुला राशि से लेकर मीन राशि तक का परिणाम क्या है। हम इसका माइक्रो एनालिसिस कर चुके हैं और आपको सिर्फ विश्लेषण ही बता रहे हैं। राहु के विभिन्न भावों में स्थिति का माइक्रो एनालिसिस करने के बाद ये सारे रिजल्ट दे रहे हैं। प्रथम भाव से छठे भाव तक का विश्लेषण हम कर चुके हैं। अब बढ़ते हैं आगे और जानते हैं राहु का प्रभाव सातवें भाव यानी सेवंथ हाउस में, और सेवन से ट्वेल्थ तक के सफर को हम पूरा करेंगे। अब क्रम विक्रय, क्रय विक्रय जो हम लोग करते हैं, सेल्स एंड परचेस, उसमें यहां पर यह मास्टरी करता है राहु। सेवंथ हाउस में विराजित राहु से विवाह में विलंब करने का कारण बनता है या फिर जल्दी शादी करवाता है। Intercaste marriage, extra marital affair, widow से मैरिज करना, लाइफ पार्टनर के स्वास्थ्य को लेकर चिंता पैदा करना, बिजनेस व पार्टनरशिप में प्रॉब्लम्स क्रिएट करना, कुल मिलाकर मैरिड लाइफ को काफी हद तक डिस्टर्ब कर देता है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करना या फिर उसका शक पैदा करना। कई बार हमने देखा है कि शक का जो इलाज है वो वैद्य हकीम के पास भी नहीं, किसी डॉक्टर के पास भी नहीं है। कई बार जो पति होते हैं वो अपनी पत्नी पर शक करते हैं, वो सती सावित्री है लेकिन आप गलत शक करते हैं, उस चक्कर में मैरिटल लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है। ये सब का कारण राहु बनता है, डाइवोर्स तक पहुंचा देता है। खर्चीला व स्वच्छ फ्री रहना पसंद करते हैं, मतलब ऐसे लोग कई बार गंदे तरीके से रहने का ज्यादा कोशिश करते हैं। अब बढ़ते हैं आगे। अगर राहु एट्थ हाउस में है तो क्या गुल खिलाएंगे? एट्थ हाउस के राहु अनिष्ट यानी कि कई प्रकार का नाश करने वाले माने जाते हैं और फाइनेंशियली लॉसेस बहुत देते हैं। पैसा फंसना, नुकसान, धोखा, खर्चा, कर्जा, ये सारा डिपार्टमेंट है। फिर जिसको हमने उधार पैसा दिया वो आता नहीं, चाहे रिश्तेदार हो चाहे फिर अपने मित्र ही क्यों ना हो, या वसीयत व लॉटरी से संपत्ति जरूर दिलवाता है। वह विद्वानों से प्रशासित जो सम्मानित होता है। किंतु एट्थ हाउस का राहु गुदा रोग, पेट और गुप्तांग से संबंधित रोग देता है, पाइल्स, प्रोस्टेट आदि की तकलीफ देता है। व्यक्ति को झगड़ालू, पाप कर्म करने वाला, जीवन साथी से विवाद, कुतर्क करने वाला, जन्म स्थान से दूर रहने वाला इंसान बनाता है। अब आगे बढ़ते हैं कि नाइन्थ हाउस जो कि हमारे भाग्य का होता है, उसमें क्या गोल खिलाएंगे। नाइन्थ हाउस में राहु को अशुभ माना जाता है। ऐसे लोग नास्तिक होते हैं जो आप बहुत ज्यादा भगवान में विश्वास नहीं करते हैं। कुछ हद तक घर का एटमॉस्फेयर बड़ा अच्छा होता है तो फिर भी विश्वास थोड़ा बहुत कर लेते हैं, लेकिन ज्यादा नहीं कर पाते। झगड़ालू होते हैं, भाग्यहीन होते हैं, अधर्मी होते हैं, दुष्टों की संगति करने वाले हो जाते हैं कई बार तो नीच कर्म करने वाले भी बन जाते हैं, गलत कर्म करने वाले हो जाते हैं। भाइयों से सुख कम मिलता है, मनोरंजन में कम उत्साह लेता है, वो ड्रेसिंग सेंस कमजोर होता है। Not good for male child. और यह राहु किसी को अधूरा, मतलब हर चीज को अधूरा छोड़ने का शौकीन बनाता है, कोई भी काम पूरा नहीं कर सकता है। स्टार्टिंग बड़ी जोश से करेंगे लेकिन आते आगे जाते जाते वो छोड़ देंगे। विदेश में व्यापार व तरक्की जरूर देता है, यात्राएं बहुत करवाता है। ऐसे व्यक्तियों को गुरु दीक्षा लेकर उसका पालन करना चाहिए।
अब हमने बात की है नाइन्थ हाउस तक राहु की। तो हमारे अगले कार्य में, कार्यक्रम में टेंथ से लेकर ट्वेल्थ तक के सफर को भी पूरा करेंगे। आप सब लोग एक चीज ध्यान रखिए कि हम सब जैसा जीवन व्यतीत करते हैं उसमें ज्यादातर हमारे अपने ग्रहों का खेल का प्रभाव होता है। इसे जानने के लिए मैं करूंगा आपकी जन्म Kundali का विश्लेषण, चाहे वो टेलीफोन के माध्यम से हो या फिर आप मुझसे पर्सनली मिलें। इसके लिए आप हमारे जोधपुर कार्यालय में फ़ोन करके सारी जानकारी ले सकते हैं, हमारे फेसबुक से हमसे जुड़ सक जुड़ सकते हैं, यूट्यूब पर जाकर सारे एपिसोड देख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार।
क्या आप कोर्ट कचहरी से परेशान हैं या आत्मविश्वास की कमी, डिप्रेशन के शिकार हैं, या फिर आपकी आंखों या पैरों में तकलीफ, सिर दर्द, बालों का झड़ना या घुटने व हड्डियों से संबंधित रोगों से परेशान हैं, अथवा आप में प्रबंधक की क्षमता, ओजस्विता या तेज की कमी है? क्या आपको उचित मेहनत उपरांत भी श्रेष्ठ फल की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, या फिर शनि की साढ़े साती, ढैया या शनि की दशा, अंतर्दशा या महादशा के शिकार हैं? मकर संक्रांति के महासौभाग्यशाली अवसर पर आपके पास है मौका इन सभी परेशानियों से निराकरण पाकर सुख, समृद्धि व शांति प्राप्त करने का, क्योंकि परम पूज्य गुरुदेव सुरेश श्रीमाली जी ने अपनी दिव्य साधनाओं व अलौकिक शक्तियों द्वारा आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के विद्वान पंडितों ने निर्माण किया है मकर संक्रांति पूजन पैकेट।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291-519-0000, 2432625, 98290-26625।